हम सब करोना वाइरस की वज़े से चिंतित है, कुछ बातों का ध्यान हम सब रख सकते हैं पहली बात भीड की जगाव पर सोशल फंक्शन्स में ना जाए और अगले कुछ समय तक जरूरत ना हो तो लोगों से ना मिले क्योंकि ये वाइरस एक इनसान से दूसरे इनसान तक भी फैल सकता है दूसरी बात अगर आपको लगे कि कोई बीमार है, उसे बुखार है, कोई खासी है तो उसे दूरी बनाए रखे अगर आपको खुद को बुखार और खासी है और सास लेने में तकलिफ हो रही है तो अपने नजदी की डॉक्टर के पास जाए या हेल्प लाइन नंबर 1075 पर कॉल करे तीसरी बात अपने हाथ बहते पानी के नीचे साबुन से धोए कम से कम 20 सेकंड तक जितनी बार हो सके उतनी बार धोए चौथी बात गवरायनी अफवाव पर बिल्कुल विश्वास्तना कीजिए किसी भी शंका को दूर करने के लिए कॉल करे इस नंबर पर या लॉगाउन करे इस वेबसाइट पर आखरी बात ये किसी को भी हो सकता है इसे नजर अंदाज ना करे करोना वाइरस को हराया जा सकता है और हम सब मिलकर इसके फैलने के तरीके को समझ कर इसे हरा सकते है हम सब एक करोना वाइरस के मज़े से बहुत चिंदित है करोना वाइरस को फैलने से रोकने के लिए एक छोटी चीज़ हम कर सकते है हमारे हाथ बने बहुत ज़रूरी है सिर्फ पानी से नहीं हाथ बने है साबू ज़रूर इस्तमाल करना है और जब आप हाथ मल रहे हैं साबं से यह आपकी सुरुक्षा के लिए है 20 सेकंड ज़रूर मली जाए उपर से भी ऐसे क्लीन करना ज़रूरी है और हाथ बदलते रही है ज़रूर मुझे लगता है 20 सेकंड खब मुह ज़रूरी हाथ अच्छे तरह से साफ दिजिए और उससे भी बहुत इंपर्टन चीज़ है उससे उसनी तरह से सुखाए है मुलिये जाए झाल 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 ंधर क्वमे मुलिये बदिन थायाओ झाल झाल